हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है, नमस्कार। तो जैसे IBPS PO का नोटिफिकेशन आपको पता चले गया कि उसका नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग सबसे पहले न्यूज़ में उसका एक इंफॉर्मेशन आई और सभी को बताया गया और सभी को पता लग गया, ठीक है। अभी यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो IBPS PO का डिटेल कुछ की पॉइंट्स, कुछ मैं की पॉइंट्स की बात करना चाहूँगा क्योंकि उसका ऑफिशियल वेबसाइट पे डिटेल नोटिफिकेशन आ चुका है। तो ऑफिशियल वेबसाइट पे आपका पूरा डिटेल नोटिफिकेशन आ चुका है, आप वहाँ पे चेक कर सकते हैं। कुछ की पॉइंट्स हैं जो बच्चों के डाउट्स आते हैं वो यहाँ पे क्लियर करना चाहेंगे। तो जैसे हम बात कर रहे हैं po के नोटिफिकेशन के बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ की पॉइंट्स के बारे में, जैसे सबसे मेन चीज़ है कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है कल से स्टार्ट हो रहा है। सबसे पहली चीज़, रजिस्ट्रेशन कल से स्टार्ट हो रहा है और 10 नवंबर तक है, ठीक है। तो कल से रजिस्ट्रेशन है। दूसरी बात, आपका प्रीलिम्स का एग्जाम जो होगा वो दिसंबर फर्स्ट सेकंड वीक में होगा। तो ऐसा नहीं है कि क्लर्क का जो एग्जाम है, po का एग्जाम है तो उसमें क्लैश नहीं होगा, वो टेंटेटिव दिया हुआ है इसलिए, ठीक। मेंस का एग्जाम जनवरी में होगा। इसके बाद अगर हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो आपको क्या होना चाहिए, बेसिकली जब हम ग्रेजुएशन की बात करते हैं तो आप फर्स्ट मतलब हाँ सॉरी एज की बात कर रहे हैं, एज की एज की बात करते हैं, एज की एज की बात करते हैं पहले। तो एज आपका क्या है, एक दस दो हज़ार इक्कीस, मतलब एक अक्टूबर 2021 को आपका जो मिनिमम है 20 साल होना चाहिए, मैक्सिमम 30 साल होना चाहिए। इसमें जो डेट का दिया गया, एज का दिया गया, वो क्या है, एक अक्टूबर 2021 आप मिनिमम 20 साल या मैक्सिमम 30 साल, मतलब आपका दो दस नाइनटीन नाइन्टी वन से पहले का बॉन्ड नहीं होना चाहिए, पहले का बॉन्ड नहीं होना चाहिए, और एक दस दो हज़ार एक के बाद का बॉन्ड नहीं होना चाहिए, 20 और 30 साल के बीच में होना चाहिए। कब, एक दस दो हज़ार इक्कीस को मैच करना चाहिए। ये हो गया, ठीक है। दूसरा, यहाँ पे अगर हम बात करते हैं जैसे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस, दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस आप ग्रेजुएट होने चाहिए। जो परसुइंग है ग्रेजुएशन या जो थर्ड ईयर में है वो अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। जो ग्रेजुएट हैं, जो ग्रेजुएट हो चुके हैं दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक, ये दिया हुआ है डेट दो दस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस तक जो फाइनल ग्रेजुएट हो चुके हैं वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Percentage is not required, percentage is not required in graduation, आप जस्ट पास होने चाहिए, ठीक है। Percentage is not required. अच्छा, बाकी आपका जो प्रोसीजर है, अगर हम बात करते हैं जैसे आ, जो एग्ज़ाम का प्रोसीजर है, वैकेंसीज की बात करते हैं। एंड नाउ ये आपको पता है प्रीलिम्स का एग्जाम होगा। प्रीलिम्स का एग्जाम आपका यहाँ पे सेक्शनल टाइमिंग होता है, सेक्शनल टाइमिंग होगा, और सेक्शनल आपका क्या होगा, आपके जो कट ऑफ है वो भी होती है। तो यहाँ पे ये आपका दिया हुआ है हंड्रेड क्वेश्चंस, हंड्रेड मार्क्स, और यहाँ पे इंग्लिश का thirty question, quant thirty five, reasoning आपका थर्टी फाइव, ठीक है। मेंस आपको देखो यहाँ पे मेंस में reasoning and computer aptitude forty five question, sixty marks same है जैसे पहले आता था, साठ मिनट में, ठीक है। आपका जनरल बैंकिंग है चालीस क्वेश्चन, चालीस मार्क्स, थर्टी फाइव मिनट्स। आपका इंग्लिश है thirty five question, forty marks, forty minutes. Mathematic data analysis and interpretation आपका थर्टी फाइव क्वेश्चन हैं, सिक्सटी मार्क्स हैं और फोर्टी फाइव मिनट्स है। तीन घंटे का आपका क्या होगा, ये मेंस का आपका जो एग्जाम है वो होगा। और इसमें आपका जो डिस्क्रिप्टिव है उसके लिए अलग से आपको thirty five, सॉरी थर्टी मिनट्स मिलेंगे और वो कितने मार्क्स का होगा, ट्वेंटी फाइव मार्क्स का होगा, ठीक है। हाँ क्लियर है ये। अच्छा, इसके बाद अगर हम बात करते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करते हैं, नंबर ऑफ वैकेंसीज, तो just wait, number of vacancies, ठीक है, यस, एक सेकेंड वो निकल गया, एक सेकेंड। नंबर ऑफ वैकेंसीज का चार हज़ार एक सौ पैंतीस वैकेंसीज हैं इसमें, ये रहा। सो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं चार हज़ार एक सौ पैंतीस। अभी इसमें क्या है, बैंक ऑफ बड़ौदा ने अभी <laughs> सबमिट नहीं किया है, तो डेफिनेटली मुझे ऐसा लगता है कि वैकेंसीज बढ़ेंगी, रिवाइज होगा, वैकेंसीज बढ़ेंगी। चार हज़ार एक सौ पैंतीस वैकेंसीज है, वैकेंसीज बढ़ेंगी। जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा ने अभी वैकेंसी अपनी नहीं शो की है यहाँ पे, ठीक है। तो अभी क्या है, चार हज़ार एक सौ पैंतीस वैकेंसीज हैं, इसके लिए आपको अप्लाई करना है, ठीक है। जनरल में आपको दिया हुआ है सोलह सौ, E W S, O B C, S T, S C सारा मिला के कितना है टोटल चार हज़ार एक सौ पैंतीस है। तो की पॉइंट्स आपके क्या हो गए, कल से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। आपकी बीस से तीस साल एज होनी चाहिए, ठीक है। आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए, चार हज़ार एक सौ पैंतीस वैकेंसीज हैं और आपका जो एग्ज़ाम है वो दिसंबर में होगा, ठीक है। तो ऑल द बेस्ट, अच्छे से प्रिपेयर करिए और percentage is not required in graduation. आराम से आप फॉर्म भरें और अपनी स्ट्रेटजी बनाएं और बेहतरीन तरीके से तैयारी करें। Thank you so much, all the best.